Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. And in the class of Super 5 series, today I am going to discuss very important topic that is percentage. अब हम बात करें इंपॉर्टेंट टॉपिक, मैं कह रही हूँ percentage, रीजन बीइंग जो percentage का कंसेप्ट है वो बाकी टॉपिक्स के अंदर भी यूज होता है। एक तरह से ये कहिए कि अगर आपका percentage क्लियर है, इन that case जो बाकी टॉपिक्स हैं उनके अंदर जब percentage का कंसेप्ट आता है तो आप उसको इजीली सॉल्व कर लेते हो। ओके, जैसे, uh, for example time and work का क्वेश्चन है and in that question the concept of percentage is given, uh, कि A do 30% of work, B do 50% of work, like this. Okay, तो अगर हमारा percentage का कंसेप्ट क्लियर है तो टाइम एंड वर्क के साथ में अगर वो मिक्स होके आ रहा है तो भी हम कर लेंगे। सेम वे अगर डिस्टेंस का क्वेश्चन आया हुआ है और उसके अंदर percentage गिवन है कि इतने percent distance is covered with this speed like this, है ना, तो वहां पे भी हम कर लेंगे। तो percentage का कंसेप्ट सभी ने अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, percentage का सभी ने अच्छे से प्रिपेयर करना है। This super 5 series is basically to prepare your, uh, CSAT exam. तो उसके अंदर हम आपको step by step गाइड करें कि कैसे प्रिपरेशन करनी है। नंबर सिस्टम I hope सभी का तैयार हो गया, ठीक है। Then average, और अभी हम percentage को प्रिपेयर करेंगे। ओके, तो अब आज के क्लास के अंदर कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगी। पहले सेल्फ एनालिसिस करना है कि percentage मुझे कितना आता है, and after that you will decide कि मुझे percentage के कंसेप्ट्स क्लियर करने या मुझे प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस तो मस्ट है, ओके, प्रैक्टिस तो सभी ने करनी है, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगी, बट यहाँ पे पहले कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको आपने देखना है कि हाँ क्या मैं कर पा रहा हूँ, कर पा रही हूँ। Okay, so let us start. First question is on the screen. First question है यहाँ पे क्या है देखो, Jose is a student of horticulture in University of Hose. In a horticulture, uh, experiment in his final year, 200 seeds, 200 seeds were planted in plot 1 and 300 seeds were planted in plot 2. Okay, दो प्लॉट हैं, प्लॉट 1 एंड प्लॉट 2। क्या कह रहा है कि प्लॉट 1 के अंदर 200 सीड्स प्लांट किए गए एंड प्लॉट 2 के अंदर 300 सीड्स प्लांट किए गए। Okay, if 57% of seeds in plot 1 germinated and 42% of seeds in plot 2 germinated, then what percent of total number of seed plants seeds germinated? कह रहा है कितने जर्मिनेट हुए हैं। अब हमें पता होना चाहिए 50, यहाँ पे क्या कह रहा है 57%। अगर हम बात करें 57%, that means कि 57% ऑफ दिस, ओके, कितना हो गया आपके पास में 114। क्लियर? मीन्स कि 200 में से 114 सीड्स जर्मिनेट हो गए। ओके, और दूसरे के अंदर क्या कह रहा है, 42% ऑफ सीड्स इन प्लॉट 2। अब यहाँ पे 300 का कितना है, 42%। Always remember that percentage means what? Percentage means divided by 100, out of 100। Okay, कितना है, 300। कितना हो गया ये आपके पास में, 126। अब, अब कह रहा है कि टोटल कितने जर्मिनेट हुए, तो अगर हम टोटल की बात करें तो 114 ये हो गए और 126 ये। ओके, तो टोटल कितने हो गए आपके पास में, total will be equal to what, 0 3 and 1 4 240। Okay, और अगर हम बात करते हैं Percentage की, Percentage की, इन दैट केस जो Percentage है, Percentage में हमेशा ध्यान रखो क्या आएगा फिर टोटल में से, टोटल कितना है 500, ये हो गया आपके पास में 48%। तो answer will be 48%, 48% will be the correct answer. Okay, कोई माइनर सा डाउट किसी को? आई होप सभी को क्लियर है। नेक्स्ट देखिएगा, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है यहाँ पे question? In an exhibition was conducted for 4 weeks, an exhibition was conducted for 4 weeks. Okay, the number of tickets sold in second week working week is increased by 20%. जितनी फर्स्ट वीक में सेल हुई है, कह रहा उससे 20% इंक्रीज हो गई है। तो ऑलवेज रिमेंबर कि अगर इंक्रीज हो गया है दैट मीन्स हम ऐड करेंगे, डिक्रीज हो गया तो हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, इंक्रीज हो गया 20%। Okay, and then increase 16% in third week. Third के अंदर 16% अगेन इंक्रीज हो गया, but decrease by 20% in fourth week. Fourth week में अंदर वो डिक्रीज हो गया। Okay, find the number of ticket sold in the beginning if 1392 tickets were sold in the last week. Last week के अंदर कितनी सेल हुई है, 1392 की सेल हुई है। ओके, तो अब देखो अगर मैं कहूँ कि जो टोटल स्टार्टिंग के अंदर थी सेल वो थी एक्स, क्या कंसीडर किया है हमने कि total sale in the first week is x. Okay, अब उसने क्या कहा है, number of sold in second week is increased by 20%। अब देखो अगर आपको percentage to fraction, fraction to percentage clear है तो उस केस के अंदर आप डायरेक्टली राइट डाउन कर सकते हो, अगर नहीं तो उस केस में क्या करोगे। देखो अब ये है 20% इंक्रीज हो गया, 20% की वैल्यू क्या होती है, फाइव, वन बाई फाइव इंक्रीज हो गया, दैट मीन्स कि कितना हो गया, सिक्स बाई फाइव।
तो आप डायरेक्टली सिक्स बाई फाइव लिख सकते हो। ओके, अगर आपको नहीं आ रहा है याद, ठीक है, percentage टू फ्रैक्शन आप लोगों ने नहीं लर्न कर रखे हैं, तो अब आपका एक स्टेप बढ़ जाएगा। तो मैं अभी आपको दोनों से बता रही हूँ। देखो कि अब यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हुआ है, तो हंड्रेड से ट्वेंटी इंक्रीज हुआ, दैट मीन्स वन ट्वेंटी। तो आप इसको क्या लिखोगे, one twenty by hundred. Hundred क्यों, वन ट्वेंटी परसेंट हो गया। तो फाइनली देखो वैल्यू जब आप कैंसिल आउट करोगे तो क्या बनेगा आपके पास में, six by five, six by five. तो अगर हमें लर्न है इन दैट केस एक स्टेप आपका बच जाएगा, एक स्टेप बच जाएगा। ओके, तो, अ, percentage to fraction, fraction to percentage सभी ने लर्न कर लेना। ओके, के बाद क्या कह रहा है, increased by sixteen percent, that means कि वन हंड्रेड एंड सिक्सटीन हो गया। And then decrease by twenty percent, twenty percent decrease हो गया, डिक्रीज हो गया, दैट मीन्स कि कितना हो गया ये आपके पास में, अ, एट्टी। अब मैंने सारा स्टेप लिखा है, अदरवाइज इसकी जरूरत नहीं थी, आप डायरेक्टली इसको कर सकते थे। ओके, तो यहाँ पे देखिए वैल्यू कितनी कह रहा है, thirteen ninety two, thirteen ninety two last week, last week की वैल्यू ये आ गई। ओके, जस्ट कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेशन का ही पार्ट है। अब देखो कैलकुलेशन में भी कंफ्यूज नहीं होना, दो तरीके से कर सकते हो, या तो डायरेक्टली कैंसिल आउट कर लो, ठीक है। अगर आप न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर के साथ हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, और अगर बीच में इक्वल का साइन है तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ, ठीक है। अब ये क्या हो गया अपने पास में सिक्स फाइव, ओके, ये हो गया आपके पास में फोर एंड फाइव। अब यहाँ पे देखो डायरेक्टली लिख सकते थे आप, अब ये चार से जा रहा है आपके पास में, तो ये हो गया चार से चार दूनी, क्लियर। अब बात आ रही है कि आगे कैसे कैंसिल आउट करें, तो अब इसको आप न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ में कैंसिल आउट कर सकते हो, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ में आप कैंसिल आउट कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास में, हाँ जी, तो पहले फोर से कैंसिल आउट करते हैं, सिक्स से, टू से, ओके, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, ये हो गया आपके पास में सिक्स ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा आपके पास में बारह सौ पचास। तो आंसर विल बी ट्वेल्व फिफ्टी। डन। अब देखो ये कैलकुलेशन के अंदर भी कंफ्यूज नहीं होना, अगर कैलकुलेशन के अंदर प्रॉब्लम आती है तो अब देखो अगर इज इक्वल टू का साइन आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, यहाँ पे सीधा लिखो, ये जो पार्ट इसके डिनोमिनेटर के अंदर वो उधर जाके न्यूमरेटर में चला जाएगा, अगर आपको कंफ्यूजन है तो। वैसे तो अभी आप इस स्टेज पे हो कितना तो कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ये आ जाएगा डिनोमिनेटर के अंदर, Answer will be same. Okay, next देखिएगा। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, वोटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है। वोटिंग का इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर भी क्वेश्चन आया था वोटिंग से रिलेटेड। क्या है, in an election between two candidates, one got 55% of the valid votes, 20% of the votes were invalid. 20% क्या हो गए, इनवैलिड हो गए। If the total number of votes were 7500, the number of valid votes that the other candidate got. कह रहा कि वैलिड वोट्स कितनी है जो दूसरे कैंडिडेट्स को मिली है। तो अब यहाँ पे देखो, हाँ जी ध्यान से देखेंगे क्या है कि टोटल वोट्स यहाँ पे आपके पास गिवन है। स्टार्टिंग में कितनी थी टोटल वोट्स, 7500। अब इस 7500 के अंदर से उसने क्या कहा है, देखो ध्यान, one got 55% of the valid votes, valid votes का 55% मिला है। ओके, मीन्स कि पहले आपको वैलिड वोट्स फाइंड आउट करनी पड़ेगी। ओके, तो आगे उसने क्या कहा है, 20% of the vote were invalid, that means कि वैलिड वोट्स कितनी है, 20% तो इनवैलिड होगी, दैट मीन्स वो वैलिड कितनी है 80%, तो हम क्या कहेंगे 80। ओके, अब क्या कह रहा है यहाँ पे, देखो ध्यान से, कह रहा है कि यहाँ पे जो विनर है उसको 55% मिल गया, one got 55%। Okay, the number of valid votes that the other candidates, तो अगर इसको 55% मिली है then always remember that total is equal to 100%, that means कि जो अदर कैंडिडेट्स है उसको कितना मिला 45%, तो ये कितना हो गया इसका 45%। ये हमने फाइंड आउट करना है बस। This is equal to other candidates. Okay, solve करेंगे and you will get the answer. Simple, यहाँ पे करो सॉल्व, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे and this value will be equal to what, yes this is 75 into 36, so the value will be equal to 75% है। तो आप इसको कैसे कर सकते हो, सीधा कर सकते हो, इसको थ्री बाई फोर करेंगे तो नौ नौ तीन सत्ताईस है ना, सीधा कितना आ गया आपके पास में, हाँ नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस और दो उनतीस है ना, इतना ही आ जाएगा। ठीक है, ठीक है, कितना आ जाएगा 27। डन। इस तरह से भी कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे अगर हम वैसे कैलकुलेशन करें तो 75% है, 75, 75 का डबल कितना हो गया 150, 150 का डबल कितना हो गया 300, 300 को सीधा 9 से करेंगे नौ तीन सत्ताईस, डायरेक्टली आप कर सकते हो।
कितना आ गया? 2700। So answer will be 2700, 2700। हाँ जी, कुछ समझ आ रहा है तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, सभी शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज प्रॉपर तरीके से step by step यहाँ पे हम आपकी प्रिपरेशन करवा रहे हैं। लास्ट तक आप लोगों के साथ में हमने बने रहना है, ठीक है ना। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्या है, a salesman get commission on total sales at 9%। कह रहा है कि एक सेल्समैन है उसको कमीशन मिल रहा है कितना, 9% टोटल सेल पे। ओके, कह रहा है if the sale is exceed at 10,000 he gets additional commission as a bonus of 3%। Means कि 10,000 तक उसको 9% का कमीशन मिल रहा है। अगर वो 10,000 से अबव की सेल करता है इन दैट केस उसको 3% एक्स्ट्रा मिल रहा है, that is bonus. Okay, if he get total commission 1380 then the bonus he receive is, कह रहा बताओ बोनस उसको कितना मिला है। अब देखो मैं तभी कहती हूँ कि मिक्स कंसेप्ट्स अगर हमारे क्लियर हैं तो आप इजीली कर लोगे। अब इसी को हम डायरेक्टली कर सकते हैं क्वेश्चन को। देखो 9% उसको मिल रहा है, 9% मिल रहा है कहाँ तक, 10,000 तक। जब मान लो उसने 10,000 तक की सेल करी है तो उसको नाइन थाउ-, 9% मिल रहा है। अब 9% ऑफ 10,000 कितना हो गया, 9% ऑफ 10,000 अगर हम देखें कितना हो गया ये, this is 900। And above 10,000 sale, क्या कह रहा है वो कि जो सेल है, जो कमीशन है वो दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो गया है। क्या, हाँ जी, एक तो उसको कमीशन मिल रहा था, एक उसको बोनस मिल रहा है, ठीक है। कमीशन उसको कितना मिल रहा है, 9%, बोनस उसको कितना मिल रहा है, 3%। तो अगर मैं रेशियो देखूं तो दोनों की रेशियो कितनी है, 3:1। कब है ये, अबाउट 10,000। अब यहाँ पे उसने क्या कहा कि टोटल उसको कमीशन कितना मिला, 1380, तो 10,000 वाला कमीशन भी बीच में ही है, तो पहले उसको क्या करेंगे हम, 10,000 वाला जो कमीशन था उसको इसमें से माइनस कर देंगे। जब हम इसको माइनस कर रहे हैं we get 480। Okay, that means this total represent 480। Point is clear. तो यहाँ पे उसका अगर 480 रुपए मिल रहे हैं तो वो किस पार्ट में डिवाइड है, दो तरीके से डिवाइड है, क्या, कमीशन और बोनस में। तीन हिस्से तो किसके हैं, कमीशन के, और एक हिस्सा किसका है, बोनस का। दैट मीन्स कि टोटल 4 हिस्से। तो यहाँ पे अगर हम देखें क्या कि बोनस कितना है, तो बोनस ये है, ठीक है, तो बोनस कितना हो गया, one by four into four eighty, this is equal to one twenty. तो आंसर कितना आ जाएगा आपके पास, 120 will be the correct answer, 120 will be the correct answer.
बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पे कोई ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ी आपको, बट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइप है इस तरह की बोनस कमीशन, इतनी पर्टिकुलर रेंज तक उसको इतना कमीशन मिल रहा है and after that sale commission बढ़ा दिया है। Okay, yes, next question is on the screen. Next question है, देखिए क्या है, थोड़ा खुद से भी ट्राई करो, ट्राई करो और देखो कितने क्वेश्चंस कर पा रहे हो, कितना समझ आ रहा है आपको। क्या है देखो यहाँ पे question, Gaurav spent 30% of his monthly income on food articles, 40% on the remaining on convenience and, uh, clothes and save 50% of the remaining. If the monthly salary of, uh, this it, it, uh, that is 18,400, okay, and then how much money does he save every month? हर महीने कितने पैसे बचे आ रहा है वो। अब देखो टोटल मंथली सैलरी गिवन है, हमें Percentage कैलकुलेट करनी आनी चाहिए, ठीक है। तो उसने यहाँ पे क्या कहा है कि जो टोटल सैलरी है वो कितनी है, 1840। टोटल सैलरी कितनी है, इतनी है। अब साथ में हमें फाइंड आउट क्या करना है, यहाँ पे हमें सेविंग यहाँ पे फाइंड आउट करनी है कि उसकी सेविंग कितनी है। तो सेविंग तक अगर हम पहुंचे तो उसने क्या कहा, 30% of the monthly salary on food article, okay. अगर 30% उसने खर्च कर दी, दैट मीन्स कि बची कितनी, remaining part is what, remaining part is 70%, remaining is 70%, okay. अब उसने आगे क्या कहा है, 40% of the remaining on convenience. अब यहाँ पे 40% उसने और खर्च कर दिया, दैट मीन्स कि रिमेनिंग कितना बचा, 60%, and save 50% of remaining. अब ये, ये क्या है, this is remaining part, okay. अब इसका 50% उसने क्या किया है, सेव किया है, ठीक है, सेव किया है, दैट मीन्स कि 50% बच गया, and this is equal to the saving. Solve करेंगे and you will get the answer. अब काफ़ी स्टूडेंट्स को इसके अंदर ना कंफ्यूजन होती है कि मैम आपने तो इसके अंदर से ऐसे ले लिया। देखो अगर समझ आ रहा है then well and good, otherwise tree method मैंने आप लोगों को बताया था, ट्री मेथड से आप कर सकते हो। कैसे, हाँ जी, जैसे ये हमारे पास में वैल्यू है, ट्री मेथड से भी बताऊंगी, रुको एक मिनट, पहले इसको सॉल्व कर लेंगे सभी, पहले सॉल्व करो, सॉल्व करो। ये दो जीरो इसकी यहाँ से कैंसिल आउट होगी, ये दो जीरो अपनी यहाँ से कैंसिल आउट होगी, ये हो गया वन बाई टू, ये हो गया हमारे पास थ्री। क्लियर? हाँ करिए सॉल्व। ये हो गया इक्कीस, इक्कीस चौकी चौरासी, Okay, so answer क्या आ जाएगा? Option A will be the correct answer. Option A will be the correct answer. कोई माइनर सा डाउट? सिंपल था। अब हम आते हैं ट्री मेथड पे। देखो अगर ट्री मेथड की अगर हम बात करें तो इसको ऐसे कर सकते हो आप, ठीक है। अब उसने क्या कहा यहाँ पे 30% उसने फूड आर्टिकल्स पे खर्च कर दिया, 30%, रिमेनिंग पार्ट कितना है 70%। ओके, अब इसका आप 70% कैलकुलेट करोगे ये वैल्यू आ जाएगी। उसके बाद में क्या कह रहा है वो 40% कन्वीनियंस पे खर्च कर दिया, दैट मीन्स कि रिमेनिंग कितना रह गया 60%। अब ये जो है ये हिस्सा आपके इस कैलकुलेशन से आ जाएगा। उसके बाद में जो यहाँ पे वैल्यू वो क्या कह रहा है उसका 50% उसने खर्च कर दिया और सेविंग कितनी है 50%, तो 50% ये आ गया। तो फाइनली वही वैल्यू आएगी, फाइनली वही वैल्यू आएगी। अगर आपके पास टोटल गिवन है, टोटल सैलरी गिवन है, in that case choose this method. Okay, अगर आपके पास में बीच की कोई वैल्यू गिवन है और टोटल आपको फाइंड आउट करना है, in that case choose this method. Done. Next देखिएगा, आई होप सभी को क्लियर है। ओके, अब देखो प्रैक्टिस सभी ने करनी है, प्रैक्टिस सभी ने करनी है। अगर कंसेप्ट क्लियर है देन वेल एंड गुड, नहीं है कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए, माइक्रो वर्सेस अवेलेबल हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अगर नहीं है तो उस केस के अंदर, अ, दूसरा आ जाता है प्रैक्टिस। अगर मेरे कंसेप्ट आपको लगता है कि मेरे क्लियर है तो percentage के ऊपर प्रैक्टिस मस्ट है कि मिक्स क्वेश्चन जैसे रेशियो और percentage मिक्स हो गया, बाकी कुछ मिक्स हो गया, मीन्स प्रैक्टिस। ओके, तो प्रैक्टिस के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे लिंक अवेलेबल है एंड आप इस पर्टिकुलर लिंक को फॉलो कर सकते हो। ओके, हाँ जी, जब आप इस लिंक पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए आपको क्या मिल रहा है, percentage के वीडियो लेक्चर्स हैं, 6 वीडियो लेक्चर्स आर अवेलेबल। ओके, इसके अंदर आपका क्या है, आ, क्लास की pdf और ऑनलाइन टेस्ट अटैच है। मीन्स कि अगर आप लेक्चर लेते हो तो उसके साथ साथ में भी आपको टेस्ट मिलेंगे, 6 लेक्चर है तो उनके साथ में 6 टेस्ट अवेलेबल है। ओके, अगर आपको जस्ट प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस चाहिए, in that case there is three sixty, 360 practice questions. Okay, web notes, 4 web notes are available. तो प्रैक्टिस तो सभी ने करनी है, ज़्यादा नहीं तो आपने ये तो सभी ने, यस, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है सभी ने लेने हैं। डन। अगर कोई डाउट है, कोई क्यूरी है, in that case you can comment in the comment section. Okay, so it was all for today. Thank you, class is over. Thank you.